लौकांतिक देवों द्वारा वैरागी की अनमोधना के पश्चात सौधरमेंद्र अनेक देवों के साथ पालकी लेकर आते हैं। उसमें युवराज को विराजमान करके दीख्षावन में ले जाने के लिए वे जैसे ही पालकी उठाने को ततपर होते हैं। ततकाल, भूमी गोच्री और विद्यधर राजा आकर उन्हें पालकी उठाने से रोपते हुए कहते हैं कि पालकी उठाने का पहला अधिकार हमारा है। इसी बात पर देवों और मनस्यों में वाद विवाद हो जाता है और अन्त में मनस्यों के पक्ष में निर्णे होता है। पुराणों में प्राप्त उल्लेख के अनुसार यह विवाद प्रिथम तीथंकर रिसव देव के दीक्षा कल्यानक प्रसंग पर हुआ था। बाद में अन्न तीथंकरों के समय भी ऐसा विवाद होने का उल्लेख नहीं मिलता। फिर भी संयम की महमा बताने के लिए यह प्रसंग प्रस्तत किया जा रहा है। देव और मानबों में चल्चा ये चल पड़ी। कौन पाल की का हकदार रे। कौन पाल की का हक दार रे। देव और मानबों में चल्चा ये चल पड़ी। दिब्य शक्ति के धारी हम है। पाल की लेकर आये हम है। सदा निरोगी योवन मैतन। गगन बिहारी यह बैक्रीतन। पहले हात लगाएंगे पाल की के हम हकदार रे। देव और मानबों में चल्चा ये चल पड़ी। यह तन तो जड़ पुदगल का है। इसमें भी छड़ भंगुरता है। दीब सक्तियां भी पुदगल की। इनमें सक्ति नहीं आतम की। करो नाब तक रार रे, पाल की के हम हकदार रे। देव और मानबों में चल्चा ये चल पड़ी। बस्त्रा भूशन हम ले आए। पंद्रह मास रतन वरसाए। पंच कल्याणक महा महों सव। भूतल पर आहमी मनाए। न्या एस करो विचार रे, पाल की के हम हकदार रे। देव और मानबों में चल्चा ये चल पड़ी। जडरतनों की क्या है महिमा। यह तो तीर ठंकर की गरिमा। पुन्य उदे से ही तुम्हे आओ। क्यों ना अन्य का उत्सव मनाओ। मन में करो विचार रे, पाल की के हम हकदार रे। देव और मानवों में चर्चा ये चल पड़ी। समब तरण भी हम ही बनाएं। दिर्व ध्वनी का योग बनाएं। मोक्ष कल्याणक में भी आएं। पहले पाल की क्यों न उठाएं। क्यों नहीं करो विचार रे, पाल की के हम हकदार रे। क्यों नहीं करो विचार रे, पाल की के हम हकदार है। देव और मानवों में चर्चा ये चल पड़ी। भव्य जीव के पुन्य उदैसे, तीर्थंकर का बचन योग है। क्या तीर्थंकर सम हो सकते। क्या सयम धारण कर सकते। अते नहीं अधिकार रे, पाल की के हम हकदार है। देव और मानवों में चर्चा ये चल पड़ी। धन्य धन्य यह मानव जीवन। सयम धारण कर सकते नर। ये मानव सुर्बै भव ले लो। छण भर को मानव तन दे दो। तुम सचे हकदार हो, पाल की के तुम हकदार हो। पाल की के तुम हकदार हो। पाल की के तुम है। पाल की के तुम है। पाल की का तुम है।